जो ये बवाल मचाई है पिंकी, तो पहली चिट्ठी के बाद मुझे लगा कि चलो ठीक है देखते हैं, मैंने दूसरी चिट्ठी में जवाब भी दे दिया। लेकिन जब तीसरी चिट्ठी उन्होंने लिखी तो मुझे लगा यार कि ये जो पिंकी है वो बात कर रही है तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री बनाने की, और मैं भी लगा हुआ था तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री बनाने में, लगा रहा पूरा छः का छः विधानसभा में दिया भी उनको अपने ज़िले से। तो मेरा इंटरेस्ट और बढ़ गया कि मैं मिलूँ पिंकी से। तो आज हमारी मुलाकात पिंकी से हो गई है। मुझे लगता है कि ये जो नाम है वही मुझे खूबसूरत लग रहा है। मैं वो हिंट, उसने आज हिंट किया कि आ, क्योंकि मैं जब उसने कहा कि मैं आपसे जुड़ी हुई हूँ तो मैं अपने सोशल मीडिया को देखना प्रारंभ किया तो मुझे ऐसे नाम पिंकी नाम की कोई लड़की दिखी नहीं।
नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। देखिए, वैलेंटाइंस वीक में एक नाम सामने आया, पिंकी। पिंकी मिस्ट्री गर्ल है जिसे हर कोई जानना चाहता है कि आखिर पिंकी कौन है। लोग इसलिए जानना चाहते हैं क्योंकि पिंकी ने एक पत्र लिखा था तेजस्वी यादव को, जिस पत्र में पिंकी ने जिक्र किया था कि वो एक प्रभात बांदुल्य नाम के राइटर से प्रेम करती है, लेकिन उसके पास रोजगार नहीं है, जिसकी वजह से उन्हें प्रपोज नहीं कर पाई है। साथ ही पिंकी ने कहा था कि आपने तो लव मैरिज कर लिया, हमारा क्या होगा। प्रभात बांदुल्य हमारे साथ हैं। प्रभात बांदुल्य आज पटना पहुंचे हैं और प्रभात बांदुल्य ने भी उस चिट्ठी का जवाब दिया था। पिंकी ने फिर दूसरी चिट्ठी लिखी और प्रभात बांदुल्य की पिंकी से जो बातचीत है वो होने लगी है। हर कोई जानना चाहता है कि पिंकी कौन है। प्रभात बांदुल्य से जब आज मैं मिला हूं तो प्रभात बांदुल्य ने बताया कि आज इन्होंने पिंकी से मुलाकात कर ली है। हालांकि पिंकी कौन है ये अभी लोगों को पता नहीं है, लेकिन प्रभात बांदुल्य जान चुके हैं कि कौन है और कैसी दिखती है। आज सब कुछ हम अब प्रभात से जानेंगे। प्रभात, सबसे पहले तो पिंकी से आज आपने मुलाकात की है, मतलब क्या कल्पना किया था आपने, मुलाकात हुई, क्या क्या बातचीत हुई, सब कुछ बताइए आज।
नहीं, एक्चुअली जो ये बवाल मचाई है पिंकी, तो पहली चिट्ठी के बाद मुझे लगा कि चलो ठीक है देखते हैं, मैंने दूसरी चिट्ठी में जवाब भी दे दिया। लेकिन जब तीसरी चिट्ठी उन्होंने लिखी तो मुझे लगा यार कि ये जो पिंकी है वो बात कर रही है तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री बनाने की, और मैं भी लगा हुआ था तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री बनाने में, लगा रहा पूरा छः का छः विधानसभा में दिया भी उनको अपने ज़िले से। तो मेरा इंटरेस्ट और बढ़ गया कि मैं मिलूँ पिंकी से। तो आज हमारी मुलाकात पिंकी से हो गई है और मैं मीडिया के सामने ये आपके माध्यम से कह, ये डिस्क्लोज़ कर रहा हूँ कि पिंकी पटना वुमेंस कॉलेज की लड़की है जो अभी वहाँ से पढ़ाई कर रही है, और उसकी सबसे बड़ी समस्या यही है, रोज़गार की समस्या है, उसे रोज़गार चाहिए। आ, बात के दौरान उसने मुझे कहा कि मैं पूछा कि मैं ही क्यों, वाई मी, तब उसने जवाब दिया कि मैं पिछले चार पाँच साल से जब आप पटना पुस्तक मेला में आए थे तब से मैं आपको जान रही हूँ, मैं वहाँ थी और आपके किताब से, आपके लिखने के अंदाज से मैं आपको पसंद करती हूँ और आपको सोशल मीडिया पे फॉलो करती हूँ। अब मैं ढूंढ रहा हूँ सोशल मीडिया पे वो कहाँ जुड़ी हुई है, अब देखना पड़ेगा। आ, ये मैं प्रयास कर रहा हूँ। लेकिन ठीक है, बातचीत करके मुझे लगा कि एक ऐसी लड़की है जिसको रोज़गार की ज़रूरत है और वाकई में उसे रोज़गार चाहिए। और वो अभी मुझे लगता है कि पिंकी जो है अकेली नहीं है, वो पूरे पटना वुमेंस कॉलेज का प्रतिनिधित्व कर रही है, पूरे पटना का कर रही है, पूरे बिहार का प्रतिनिधित्व कर रही है।
एक चीज और मेरे मन में सवाल है, क्या पिंकी जो नाम हम लोग सुन रहे हैं तो क्या वो ओरिजिनल में नाम पिंकी है या केवल खत में नाम पिंकी है, रियल में कुछ और नाम है?
हाँ बिल्कुल, केवल खत में नाम पिंकी है। हाँ केवल खत में नाम है, लेकिन मैं, मैं मुझे लगता है कि ये जो नाम है वही मुझे खूबसूरत लग रहा है। मैं वो हिंट, उसने आज हिंट किया कि आ, क्योंकि मैं जब उसने कहा कि मैं आपसे जुड़ी हुई हूँ तो मैं अपने सोशल मीडिया को देखना प्रारंभ किया तो मुझे ऐसे नाम पिंकी नाम की कोई लड़की दिखी नहीं। तो
पिंकी ने आपको बताया अपना ओरिजिनल नाम जब आपसे मुलाकात की तो उन्होंने बताया?
नहीं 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 उस
पिंकी ने आपसे मिलने के बावजूद भी नहीं बताया कि उसका ओरिजिनल नाम क्या है?
क्या नहीं बताया, नहीं।
पहले कभी देखा था आपने कभी किसी सोशल मीडिया पे उस लड़की को जिससे आज आपने मुलाकात किया?
नहीं, सोशल मीडिया पे ऐसा तो मैं देखा नहीं हूँ। अब मुझे याद नहीं आ रहा है, अगर देखे भी होंगे। ऐसे लगातार मैं अब प्रेम की बात करते हुए, इश्क वाली बात, तो चिट्ठी तेरी मेरी, ऐसी मैं कार्यक्रम ऐसा मेरा होते रहता था, तो उस बीच में आई होगी, उसने चर्चा किया कि मैं आपके कार्यक्रम को फॉलो करती हूँ, तो मुझे नहीं लगा। आप समय चार साल पाँच साल पहले की बात।
तो आज जब पिंकी आपके सामने मिली तो क्या केवल खत पे बात हुई या पिंकी ने जो खत में प्रपोज किया था, जो या प्रपोज करने की जो बात कह रही थी, क्या पिंकी ने आपको प्रपोज किया आज?
पिंकी ने तो प्रपोज कर दिया, उसके प्रपोजल का मैंने जवाब भी दे दिया है, तो उस, उस विषय पे तो उसने बात किया नहीं।
क्या जवाब दिया है?
मैंने उसको जवाब उसी समय दे दिया था कि तुम्हें अभी प्रेम की नहीं रोजगार की ज़रूरत है। तो
नहीं, आज आज जब पिंकी ने आपको प्रपोज किया तो आपने क्या कहा?
मैं इस प्रपोजल पे बात ही नहीं हुआ। पिंकी से जो हमारी बात हुई वो आ, हमारे खत के, उसके खत के जब का जवाब जो मैं दिया था उसने उस शुक्रिया से ही स्टार्ट किया कि आपने खत का जवाब दे दिया, इसके लिए आपका शुक्रिया, इसलिए मैं आपसे मिलने आई हूँ। और हम लोग कम से कम आधा घंटा मिले आज, आधा घंटा हमारी मुलाकात हुई और अच्छा लगा उससे मिल के। और युवाओं की आवाज़ बनेगी मुझे लग रहा है। और आपके माध्यम से मैं कहना चाहूँगा पिंकी से कि उसको सामने आना चाहिए, मीडिया के सामने आना चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है कि वो ऐसी लड़की है जिसे इस समाज को ज़रूरत है। अगर वो कहती भी है, उसने जैसे दूसरे चिट्ठी में कहा कि मैं ये महादेव से दुआ मांग रही हूँ कि आप मुख्यमंत्री बने, तो भाई तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए भी सही, या जो करना है उसको पिंकी को सामने आना चाहिए।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि पिंकी जो है वो पॉलिटिक्स में उतरे,
पॉलिटिक्स में उतरे ऐसा नहीं है, बट मुझे लगता है कि उसको वो युवाओं की आवाज़ है।
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि वो पटना वुमेन्स कॉलेज को प्रतिनिधित्व करती है, यानी कि वो पहले से छात्र नेता है,
छात्र नेता नहीं है, छात्र नेता नहीं, छात्र नेता।
कॉलेज को प्रतिनिधित्व करती है।
कॉलेज का प्रतिनिधित्व तो आप वो चुनाव लड़ी है या नहीं है इस पे कोई बातचीत नहीं हुई हमारी, लेकिन मुझे उसके तेवर जो हैं वो लगे कि वो तेवर है जो ज़रूरत है बिहार के युवाओं की।
चलिए एक सवाल और, पिंकी के मन में आपके लिए प्यार है, ऐसा उन्होंने खत में भी कहा। बांदुल्य के मन में किसके लिए प्यार है? कोई है ऐसा जिसके प्रेम में बांदुल्य पहले से पड़ चुके हैं?
हाँ हाँ बिल्कुल, बांदुल्य प्रभात है ही प्रेम के कारण। मैं तो अपने स्कूल के लाइफ से ही प्रेम में हूँ, इलेवन क्लास से ही एक लड़की के चाहत में दीवाना फेर रहा हूँ।
मतलब पिंकी का प्यार जो है यहाँ पे फ्लॉप हो गया है। क्यों फ्लॉप कह सकते हैं? क्योंकि प्रभात तो नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि प्रभात जो है वो पहले से किसी के प्यार में है।
हाँ, लेकिन मैं पिंकी के साथ हूँ। मैं पिंकी, मुझे लगा कि एक तो मैं कहता भी हूँ कि तमाम लड़कियों ने मुझे बनाया है। मेरी एक कविता है कि डियर लड़की तुम बहुत प्यारी हो और लड़कियाँ होती हैं खूबसूरत, कुछ लोग हैं जो प्रेम नहीं करते, एक तुम हो जो करती हो प्रेम, प्रेम से बनाती हो गोल गोल रोटियां, प्रेम से परोसती हो खुद को उसके सामने भी जो शायद समझ नहीं पाता तुम्हारा प्रेम। प्रेम में इस कदर डूबा होना तुम्हें खास बनाता है और मुझे यह कहने में जरा भी हिचकिचाहट नहीं कि मुझे तुम सबसे मोहब्बत है। तो दुनिया की तमाम लड़कियों से मैं प्रेम करता हूँ, तो पिंकी का प्यार जो मेरे लिए है वो अच्छा है। मैं
चलिए, आपने कई सारी चीजें लिखी हैं प्रेम में, एक दो लाइन और सुनना चाहेंगे प्रेम भरी कुछ लाइन जो जिसको आपने लिखा हो, जैसा आपने अभी सुनाया था।
बिल्कुल बिल्कुल। एक तो मैं आज पिंकी को भी बोल कर आया हूँ, बनारस वाला इश्क में एक लाइन है कि ए ठकुराइन, ये जो जूड़ा लगा के क्लिप लगाती हो ना, महादेव कसम हम इस जूड़े और क्लिप में घंटों फंसे रहते हैं।
तो पिंकी जो है वो आज जूड़ा और क्लिप लगा कर आई थी।
बिल्कुल बिल्कुल, जूड़ा क्लिप लगा के आई थी, सूट पहन के आई थी, बहुत खूबसूरत लग रही थी। और ठीक है, वो एक कल्पना जो मैं कभी अपनी कहानी में कल्पना करता था एक करेक्टर का कि एक लड़की हो जो कुर्ता पैजामा पहनी हो, जीन्स और कुर्ता पहनी हो, झुमका लगाई हो और बिंदी लगाई हो और नेतृत्व की बात कर रही हो, बदलाव की बात कर रही हो, क्रांति की बात कर रही हो, तो मुझे लगा कि पिंकी में वो ज्वाला है, क्रांति लाएगी।
चलिए, तो अभी प्रभात बांदुल्य हमारे साथ थे और प्रभात बांदुल्य ने सबसे पहले Bihar Tak पे ये खुलासा किया है कि पिंकी जो है वो कोई और नहीं बल्कि पटना वुमेन्स कॉलेज की छात्रा है और जल्द ही वो मीडिया के सामने भी आएगी और अपनी बातों को रखेगी। हमारे साथ बने रहे। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।